दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे एक दिल छू लेने वाली Fantasy Thriller Movie की कहानी। फिल्म की कहानी बहुत ही जबरदस्त है, जिससे न सिर्फ आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बल्कि फिल्म का अंत देखकर आपकी आंखें भर आएंगी। इसलिए वीडियो को पूरा आखिरी तक जरूर देखें। अब कहानी शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में रात के वक्त एक गरीब लेकिन बहुत ही काबिल बढ़ई का घर दिखाया जाता है। एक आदमी उसके घर पर आता है और उससे पूछता है, क्या तुम ही मिंटू बढ़ई हो? मिंटू कहता है हाँ। तो वो आदमी उस बढ़ई को एक इमरजेंसी काम बताकर अपने साथ ले जाता है। वहाँ वो उसे एक आदमी का कटा हुआ धड़ दिखाते हुए कहता है, ये हमारे मास्टर की बॉडी है, इनका सर कट गया था। हमारी परंपरा के अनुसार आधे शरीर का अंतिम संस्कार नहीं कर सकते, इसलिए आप इस बॉडी के लिए लकड़ी का एक सिर बना दो। बेचारा मिंटो बढ़ई मास्टर की तस्वीर देखकर बड़ी ही मेहनत से लकड़ी का वैसा ही एक सिर बना देता है और उस सिर को धड़ में जोड़ देता है। इसके बाद वहाँ मौजूद लोग उस बॉडी के अंतिम संस्कार की तैयारी करने लगते हैं। अब जब मिंटो वहाँ के प्रबंधक से पैसे मांगता है तो वो कहते हैं, पहले तेरहवीं का खाना तो खा लो, फिर पैसे भी ले लेना। हैरानी की बात ये होती है कि अंतिम संस्कार के भोज में वहाँ मौजूद लोग गेहूं खा रहे होते हैं, वो भी चूहों की तरह। ये देखकर मिंटो घबराकर नीचे बैठ जाता है, पर तभी उसकी नजर वहाँ मौजूद लोगों के पूंछ पर पड़ती है जो कि चूहों के जैसी होती है। अब वो बुरी तरह डर जाता है और बिना पैसे लिए ही उस जगह से बाहर निकल आता है। फिर जब वो पीछे मुड़कर देखता है तो वहाँ वो मकान नहीं दिखता, बल्कि जंगल में बनी एक चूहे की मूर्ति दिखती है, जिससे वो समझ जाता है वो चूहों के लोक में चला गया था। फिर वहाँ से भागकर वो अपने घर आता है और अपने घर पर मौजूद दाई से पूछता है कि मेरी पत्नी कैसी है, तो वो बताती है थोड़ी ही देर में उसका प्रसव होने वाला है। फिर दाई तो उसके पत्नी का प्रसव कराने चली जाती है, पर मिंटो को अपने घर में रखे खाली पतीले पर एक चूहा दिखता है। तो पहले से ही डरा संभला बेचारा बढ़ई और भी डर जाता है। तभी अंदर से दाई कहती है कि बधाई हो, लड़का हुआ है। ये सुनकर मिंटो खुश हो जाता है। फिर जब वो उस पतीले के पास जाता है तो हैरान रह जाता है, क्योंकि खाली पड़ा वो पतीला अब सोने चांदी के सिक्कों से भर गया था। वो समझ जाता है कि चूहों के देवता ने उसकी मजदूरी उसे दे दी। अगले सीन में कई साल बाद का वक्त दिखाया जाता है, जब मिंटो बढ़ई का बेटा सिंटो बाप बन चुका होता है और अपने बेटे के साथ घर के आंगन में बैठा होता है। सिंटो का बेटा उनसे पूछता है, जब मेरे दादाजी के पास इतना धन आ गया था तब भी हम लोग गांव के इस घर में साधारण सी जिंदगी क्यों जी रहे हैं? सिंटो कहता है, इसकी वजह सुनकर तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। फिर वो अपने बेटे को अपनी जवानी के वक्त के बारे में बताना शुरू करता है और अगले सीन में सिंटो के पहले की कहानी दिखाई जाती है। जब सिंटो जवान हुआ तो उसके पिता मिंटो मर गए, पर उनके पास इतनी संपत्ति थी कि वो अपने नगर के सबसे अमीर आदमी थे। इसलिए सिंटो कोई भी काम नहीं करता था और अपने बाप की दौलत पर ऐश करता था और उसकी देखभाल उसके चाचा करते थे। सिंटो को अपनी दौलत पर बहुत घमंड रहता था और वो गरीबों की बेइज्जती किया करता था। दूर दूर से लोग उसके पास अपनी अनोखी चीजें बेचने आया करते थे। ऐसे ही एक दिन उसके पास एक औरत आती है और कहती है, मेरे पास एक ऐसा जादुई पासा है जिससे तुम जुए में हर चाल जीत जाओगे। तो सिंटो पूछता है, ऐसा क्या है इस पासे में? वो औरत कहती है कि ये पाशा एक ऐसी लड़की की हड्डी से बना है जिसके प्रेमी ने जुआ खेलने के लिए उसे मार डाला था, पर ध्यान रहे कि कभी भी अमावस्या की रात 12 बजे के बाद इस पासे से मत खेलना। ये सुनकर सिंटो बहुत खुश हो जाता है, क्योंकि वो अक्सर अय्याशी करने के लिए वहां के जुए घर में जुआ खेलने जाया करता था। अब वो बिना कुछ जाने समझे उस औरत से वो पाशा खरीद लेता है। फिर वो पासा वो अपने चाचा को दिखाता है और कहता है, मेरे पास इतनी दौलत तो पहले से ही है, इससे मैं और दौलत कमाऊंगा। इसके बाद जब सिंटो वो पाशा लेकर अपनी हवेली से बाहर निकलता है तो बाहर उसे भिखारियों की भीड़ घेर लेती है, पर वो किसी को एक पैसा नहीं देता। वहां मौजूद एक बूढ़ा भिखारी उससे कहता है, तुम ये जिस पासे से जुआ खेलने जा रहे हो ये तुम्हें बर्बाद कर देगा, ये सिर्फ तुम्हारे लिए मुसीबतें लाएगा, इसलिए इसे फेंक दो। तो सिंटो उसकी बेइज्जती करते हुए कहता है, तुम भिखारी हो, भीख मांगो, बकवास की बातें मत करो। अब वो बूढ़ा भिखारी कहता है कि आज से पंद्रहवें दिन तुम भयंकर मुसीबत में फंसोगे, याद रखना। तो सिंटो जमीन पर एक सिक्का फेंक कर उसे रास्ते से हटने को कहता है, पर वो बूढ़ा भिखारी उसका फेंका सिक्का नहीं उठाता और आगे बढ़ जाता है। सिंटो का फेंका सिक्का एक फूल बेचने वाली अंधी लड़की निनी के हाथ लगता है, तो वो सिंटो को उसका सिक्का देने लगती है। सिंटो कहता है, अंधी हो, रख लो। वो लड़की कहती है, मैं अंधी जरूर हूँ पर भिखारी नहीं हूँ, इसलिए आप अपना सिक्का ले लो। सिंटो कहता है, मैं गरीबों के मुंह नहीं लगता, वैसे भी आज तुम्हारे फूल कम बिके होंगे, मेरा एहसान समझकर रख लो। फिर सिंटो वहां से जुआ घर चला जाता है और जुआ घर के मालिक होजो से कहता है, आज मैं तुम्हारे साथ ही जुआ खेलूंगा। होजो कहता है, हाँ बिल्कुल। उसकी बातों से ऐसा लगता है जैसे वो कुछ छिपा रहा हो, पर अय्यास सिंटो का इस पर ध्यान नहीं जाता। अब दोनों के बीच जुए का खेल शुरू हो जाता है। सिंटो उस औरत के दिए हुए पाशों से खेल रहा होता है और सारे नंबर उसके मन मुताबिक आ रहे होते हैं, इसलिए वो जीत रहा होता है। इस बात से खुश होकर वो एक के बाद एक कई बाजियां खेलता है और सब में होजो को हरा देता है। अब तक सिंटो होजो से उसके सारे पैसे जीत लेता है। इस बात से वो और उसके समर्थक बहुत उत्साहित होते हैं। होजो उससे कहता है, अब मेरे पास सिर्फ मेरा ये जुआ घर बचा है, मैं आखिरी बाजी इस पर लगाऊंगा। अगर तुम जीते तो ये जुआ घर तुम्हारा हो जाएगा और अगर तुम हारे तो तुम्हारी सारी धन और संपत्ति मेरी हो जाएगी। क्या तुम्हें ये मंजूर है? सिंटो जो कि अब तक एक भी बाजी नहीं हारा होता, इसके लिए तैयार हो जाता है। तो अब पहले होजो पासा फेंकता है, इसके बाद सिंटो अपना पासा फेंकने के लिए पासा रखे बॉक्स को हिलाता है, पर वो ये भूल चुका होता है कि आज अमावस्या की रात है और घड़ी में भी बारह बज चुके होते हैं। इसलिए जब वो पाशा फेंकने के लिए बॉक्स खोलता है तो वो पाशे राख बन चुके होते हैं। ये देखकर सिंटो के होश उड़ जाते हैं। सिंटो हार जाता है और सिंटो की सारी धन संपत्ति अब होजो की हो जाती है। अपनी लापरवाही और अय्यासी की वजह से सिंटो अब रोड पर आ चुका होता है। पूरे इलाके में ये खबर फैल जाती है कि सिंटो कंगाल हो गया है, उसके पास खाने तक को पैसे नहीं होते। जब वो रेस्टोरेंट में जाता है तो रेस्टोरेंट वाला उसे पैसे ना होने की वजह से खाना देने से इनकार कर देता है। लाचार होकर वो इधर उधर भटकने लगता है। रास्ते में उसे फूल बेचने वाली लड़की नीनी मिलती है। वो कपड़ों के गंध से सिंटो को पहचान लेती है और कहती है, आज की रात सभी अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं, आपको भी करनी चाहिए। ये सुनकर सिंटो के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो पहाड़ी पर बनी उस गुफा में जाता है जहां उसके पिता का मकबरा बना होता है। पर वहां वो अपने पिता मिंटो को श्रद्धांजलि देने नहीं गया होता, बल्कि इस लालच में गया होता है कि शायद उसे वहां कुछ धन मिल जाए। इसलिए वहां वो अपने पिता की डेड बॉडी रखा हुआ ताबूत खोलता है, पर उसमें अस्थियों के अलावा कुछ नहीं होता। इससे वो काफी निराश हो जाता है। तभी उसको मदहोशी सी छाने लगती है और जब उसे होश आता है तो वो उसी जगह पर फांसी के फंदे पर लटका होता है। उसका गला कसता जा रहा होता है, जिससे वो छटपटाने लगता है। वहां स्थापित चूहे देवता की मूर्ति पर बैठा एक चूहा ये सब देख रहा होता है। वो तुरंत सिंटो के ऊपर चढ़ जाता है और जिस रस्सी से वो लटक रहा होता है उसे काट देता है, जिससे शिंटो की जान बच जाती है। पर उसे समझ में नहीं आ रहा होता कि आखिर वो फांसी के फंदे पर कैसे लटका। फिर जब वो झुककर अपने पिता का धन्यवाद कर रहा होता है तो उसे ताबूत में एक कुंडी दिखती है। वो उसे दबाता है तो उसमें एक दराज खुल जाती है, जिसमें उसके पिताजी का बढ़ई का औजार और एक पत्र रखा हुआ होता है। सिंटो उस पत्र को पढ़ता है जिसमें उसके पिता ने लिखा था कि मेरे भाई ने मुझसे एक लाख रुपए कर्ज लिए हैं, मेरे ना रहने पर जब मेरे बेटे सिंटो की शादी हो जाए तो ये पैसे उसे दे दिए जाएं। ये पढ़कर कंगाल हो चुका सिंटो खुश हो जाता है और सोचता है कि इस बदहाली में इतने रुपयों से भी काम चल जाएगा। फिर वो वहां से अपने चाचा के घर जाता है और उन्हें वो पत्र दिखाते हुए कहता है, मेरे पिता ने आपको एक लाख रुपए दिए थे, वो मुझे लौटा दीजिए। इस पर उसका चाचा कहता है, तुम नालायक हो, उस पत्र में ये भी लिखा है कि जब तुम्हारी शादी हो जाएगी तब तुम्हें वो रुपए मिलेंगे, इसलिए जब तक तुम्हारी शादी नहीं होगी तब तक मैं तुम्हें वो पैसे नहीं लौटाऊंगा। तो सिंटो एक योजना बनाता है और अगले दिन दुकान से एक औरत का पुतला लाकर उसे अपने आखिरी बचे हुए घर में लिटा देता है। फिर वो अपने चाचा से कहता है, मैंने शादी कर ली, अब मुझे वो पैसे लौटा दीजिए। तो चाचा कहता है, पहले मैं उसे अपनी आंखों से देखना चाहता हूँ। इस पर सिंटो बेड पर लेटे पुतले को छिपाते हुए उनसे कहता है कि अभी ये बीमार है, पर उसका चाचा देखने की जिद पर अड़ा होता है। और तभी एक हैरान कर देने वाली घटना होती है। सिंटो के पीछे से बेड पर एक औरत उठकर बैठ जाती है और चाचा से कहती है, हाँ मैं ही हूँ इसकी पत्नी। ये देखकर सिंटो बहुत डर जाता है कि आखिर पुतला असली औरत कैसे बन गया। अब उसका चाचा वहाँ नाश्ता करने के बाद रुपए उस औरत को दे देता है और कहता है कि ये नालायक है, इसलिए मैं रुपए तुम्हारे हाथ में दे रहा हूँ। फिर जब वो वहां से चला जाता है तो डरा हुआ सिंटो उस औरत से कहता है, तुम उसी औरत की आत्मा हो ना जिसकी हड्डियों से वो पाशा बना था? वो कहती है, हाँ अब मैं तुम्हारी पत्नी हूँ। ये सुनकर सिंटो और भी घबरा जाता है और उससे वो पैसे मांगता है, पर वो पैसे नहीं देती। इस दौरान सिंटो को थोड़ी देर झपकी सी आने लगती है। फिर जब तक उसकी झपकी टूटती है तो उस औरत की जगह वहां फिर से वही पुतला होता है और उसमें आग लग चुकी होती है, जिससे उसके पैसे और वो पूरा घर जलकर राख हो जाता है। सिंटो अब रोड पर आ चुका होता है और उसके पास रहने की भी कोई जगह नहीं बचती। मजबूरी में वो भिखारियों के बीच जाकर रहने लगता है, पर उसके अंदर से रईसों वाली अकड़ अभी भी पूरी तरह नहीं गई होती। वहां मौजूद एक भिखारी उससे कहता है, तुम दो दिन से भूखे हो और एक भिखारी की तरह ही रह रहे हो, ऐसे बिना खाए तो तुम जिंदा ही नहीं बचोगे, इसलिए भीख मांगो और जो भी मिले खा लो।
उसी वक्त वहाँ एक भिखारी बच्चा आकर सभी भिखारियों से बताता है कि बाहर कोई आदमी चावल बांट रहा है। ये सुनते ही सभी भिखारी चावल लेने दौड़ पड़ते हैं और एक दूसरे से धक्का मुक्की करने लगते हैं। ये देखकर सिंटो भी भूख से मजबूर होकर उस भीड़ में घुस जाता है और धक्के खाकर किसी तरह एक कटोरा चावल ले लेता है। इस दौरान वो जमीन पर गिर जाता है, इसलिए लेटकर ही वो सूखा चावल खाने लगता है। तभी वहाँ फूल बेचने वाली अंधी लड़की निनी आती है। वो सिंटो की गंध से उसे पहचान लेती है और उसे अपने पास से चावल का एक गोला देने लगती है। ये देखकर सिंटो के अहंकार को ठेस लगती है और वो सोचता है कि आज मेरे ऐसे दिन आ गए हैं कि मुझे एक अंधी फूल बेचने वाली लड़की खाने को दे रही है। इससे चिढ़कर वो निनी को बुरा भला कहना शुरू कर देता है। वो निनी से कहता है कि तुम मुझे दीनहीन समझ रही हो, मत भूलो कि मैंने तुम्हें एक दिन चांदी का सिक्का दिया था। तो निनी कहती है, तुम भूखे हो इसलिए मैं अपना चावल तुम्हें दे रही हूँ। सिंटो सच में बहुत भूखा था, इसलिए वो उसके हाथ से चावल ले लेता है और रोते हुए वहाँ से चला जाता है। रात में भूख लगने पर वो उसी चावल को खाने लगता है। अब उसे एक एक दाने का महत्व पता चल जाता है। तभी वहाँ वो चूहा आता है जिसने रस्सी काटकर उसकी जान बचाई थी। चूहा भी भूखा था, इसलिए सिंटो अपने कटोरे का चावल उसे दे देता है। अगले सीन में होजो को दिखाया जाता है। वो सिंटो के पैसों से लड़कियों के साथ अय्याशी कर रहा होता है। तभी वहाँ वो औरत सुशी आती है जिसने सिंटो को जुए वाला पासा बेचा था। वो उससे कहती है कि मत भूलो, तुम्हारी योजना को अंजाम देने में मैंने भी तुम्हारा पूरा साथ दिया है और तुम यहाँ अकेले मजे कर रहे हो। तो होजो कहता है, अभी हमारी योजना का आखिरी काम बचा हुआ है, फिर इस पूरे नगर पर हमारा राज होगा। अगले सीन में सिंटो निनी के पास जाता है और कहता है, मुझे तुम्हारे साथ बुरा बर्ताव नहीं करना चाहिए था, आज मैं भी तुम्हारा फूल बेचने में तुम्हारी मदद करूंगा। निनी पूछती है वो कैसे? तो वो कहता है, मैं फूलों के दाम बढ़ा दूंगा और एक के साथ एक फ्री कर दूंगा। निनी कहती है, मुझे झूठ बोलकर कोई काम नहीं करना, मेहनत और ईमानदारी से जो भी मिले बहुत है। तभी वहाँ एक ग्राहक आता है। वो उनसे पूछता है कि क्या यहाँ फूलों के साथ लकड़ी का गमला भी मिलेगा? निनी के पास गमला तो नहीं होता, पर इससे सिंटो को धंधे का एक जुगाड़ सूझता है और वो अपने पिता के औजार से लकड़ी के कुछ गमले बनाता है और उन्हें निनी के फूलों के साथ बेचने लगता है। उनके सारे फूल और गमले बिक जाते हैं और दोनों की काफी अच्छी कमाई होती है। इस बात से सिंटो और निनी दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। फिर दोनों साथ में एक ढाबे पर खाना खाने लगते हैं। इस दौरान दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए चाहत जाग जाती है। निनी बताती है कि वो बचपन से अनाथ और अंधी है, लेकिन उसकी नाक बहुत तेज है, वो किसी भी चीज को सूंघकर पहचान लेती है। फिर वो सिंटो से कहती है, तुम्हें भी मेहनत और ईमानदारी से पैसे कमाना चाहिए। सिंटो कहता है, ठीक है, मैं इन पैसों से कुछ नए बढ़ई के औजार खरीदने जा रहा हूँ, फिर हम दोनों साथ मिलकर एक बड़ा बिजनेस खोलेंगे। इसके बाद सिंटो जब रास्ते में होता है तो उसे पासे बेचने वाली औरत सुशी मिलती है। सिंटो उससे कहता है कि एक दिन मैं अपना सब कुछ वापस ले लूंगा। इस पर वो औरत कहती है, आज रात तुम फिर से उस पहाड़ी पर बनी गुफा में जाना जहाँ तुम्हारे पिता का मकबरा है, वहाँ कुछ ऐसा होगा कि तुम्हारी किस्मत बदल जाएगी। सिंटो को सुशी के इरादे नहीं पता होते। फिर सुशी वहाँ से निनी के पास जाती है और उससे कहती है, सिंटो अब तुम्हारे साथ फूलों का बिजनेस नहीं करेगा। तो निनी उससे पूछती है कि तुम कौन हो और तुम्हारे शरीर से मूर्छित करने वाली जड़ी की गंध क्यों आ रही है। दूसरी तरफ सुशी के कहने पर सिंटो मकबरे वाली गुफा में पहुंच जाता है, पर वहां उसे अचानक से झपकी आने लगती है और जब उसकी आंख खुलती है तो उसके पेट में चाकू घुसा होता है और उसके सामने उसका चाचा होजो और सुशी खड़े होते हैं। उसका चाचा कहता है, तुम्हारा मरना अब जरूरी हो गया है। ये सुनकर सिंटो चौंक जाता है। तो होजो कहता है, इसके मरने से पहले इसे सच बता दो। अब उसका चाचा कहता है, तीन साल पहले मुझे व्यापारियों से एक ऐसी जड़ी बूटी मिली जिससे आदमी का दिमाग भ्रमित होने लगता है और उसे झपकी आने लगती है। उसी दौरान मुझे होजो और सुशी मिले। इन दोनों ने मुझसे कहा कि तुम्हारा भाई इलाके का सबसे अमीर आदमी है और तुम बस उसका काम संभालने वाले नौकर की तरह हो, इसलिए हमारी योजना में हमारा साथ दो तो तुम भी अमीर बन जाओगे। मैंने उनकी बात मान ली और तुम्हें वो मधोसी की बूटी खिलाना शुरू कर दिया, जिससे तुम्हारा दिमाग भ्रमित होने लगा और हर बार तुम्हें झपकी आने लगती थी। फिर हमारी योजना के अनुसार सुशी ने पाशे का नाटक रचा। वो पासा किसी हड्डी से नहीं बना था, बल्कि एक ऐसे पाउडर से बना था जो कुछ ही घंटों में पिघल जाता है। फिर जब तुम होजो से जुआ खेलने गए तो शुरुआत में वो जानबूझकर हारने लगा ताकि तुम्हें यकीन हो जाए कि ये पाशा जादुई है और तुम आखिरी बाजी में अपनी सारी प्रॉपर्टी दाव पर लगा दो। तुमने वही किया और कंगाल हो गए। फिर हम लोगों ने तुम्हें रास्ते से हटाने के लिए तुम्हें ऐसे जताया कि जैसे वो पुतला असली औरत का हो और उसमें आग लगा दी ताकि उसमें जलकर तुम मर जाओ, क्योंकि झपकी आने की वजह से तुम्हें कुछ भी पता नहीं चल पाता। पर तुम बच गए, पर तुम बच गए और निनी के साथ मिलकर गमले का बिजनेस शुरू कर दिया। और तुमने सुशी से कहा कि मैं अपना सब कुछ वापस ले लूंगा, इसलिए हम तुम्हें अब जिंदा नहीं रहने दे सकते। फिर जैसे ही उसका चाचा उसे फिर से चाकू मारने के लिए आगे बढ़ता है तो घायल सिंटो उन्हें नीचे पटक देता है। ये देखकर होजो भी सिंटो को लात मारकर नीचे गिरा देता है और उससे कहता है, तुम्हें शायद पता नहीं होगा, हमने तुम्हारी अंधी दोस्त निनी को पहले ही मार डाला है, तुम्हारे पीछे के ताबूत में उसकी लाश है। अब जब सिंटो ताबूत में रखी निनी की लाश देखता है तो दुखी होकर रोने लगता है, क्योंकि वही एक थी जो इस हाल में भी उसका साथ दे रही थी। निनी की मौत से गुस्साया शिंटो होजो पर हमला करने की कोशिश करता है, पर होजो बहुत ताकतवर होता है। वो शिंटो के हाथ का चाकू पकड़कर उसके ही पेट में घुसा देता है और कहता है, इस बार मैं ऐसा इंतजाम करूंगा कि तुम जिंदा न बचो। फिर वो उसके चाचा से कहकर उस गुफा में ब्लास्ट करवा देता है, जिससे गुफा का द्वार टूटे हुए पत्थरों से बंद हो जाता है। अंदर फंस चुका घायल सिंटो निनी की लाश देखकर रोते हुए उसके साथ बिताए हुए पलों को याद करता है और कहता है, मैंने कभी तुम्हारी अच्छाई की कद्र नहीं की, ये जानते हुए भी तुमने हमेशा मेरा साथ दिया। फिर वो गिर जाता है। इसके बाद एक साल के बाद का वक्त दिखाया जाता है। होजो सिंटो के पैसों से काफी अमीर बन चुका होता है तथा सुशी और सिंटो के चाचा अब भी उसके लिए काम कर रहे होते हैं।
आज होजो के नए जुआ घर का उद्घाटन होता है और वहाँ काफी लोग आए हुए होते हैं। थोड़ी देर बाद सुसी वहाँ आए लोगों के साथ जुआ खेलना शुरू करती है, पर जब वो अपने पासे खोलती है तो वो वही पासे होते हैं जो उसने शिंटो को दिए थे। ये देखकर वो डर जाती है, क्योंकि शिंटो को तो उसने रास्ते से हटा दिया था। फिर उसे अपने हाथों पर कांटे दिखने लगते हैं और एक आवाज सुनाई पड़ती है कि इंसान जैसा करता है वैसा ही भरता है। अब सुशी बुरी तरह डर जाती है और चीखते हुए कहती है, मैंने तुम्हें और निनी को नहीं मारा, होजो ने मारा था। ये देखकर होजो समझ जाता है कि इसे भी किसी ने दिमाग भ्रमित करने वाली बूटी खिला दी है। फिर वो सुशी को पकड़कर एक किनारे ले जाता है और उसे थप्पड़ मारकर चुप कराते हुए कहता है, तुम सबको हमारे कांड के बारे में क्यों बता रही हो? तो वो होजो से भिड़ जाती है और कहती है, निनी और सिंटो को तुमने मारा, पर उसका भूत मुझे परेशान कर रहा है। ये सुनकर होजो उसका सर लड़ाकर उसे नीचे पटक देता है। ये सब देखकर सभी लोग वहाँ से जाने लगते हैं तो सिंटो का चाचा सबको रोकता है, पर तभी ऊपर से एक आदमी नीचे गिरता है और कई सारे चूहे भी, जिससे वहाँ भगदड़ मच जाती है। फिर जब सिंटो अपने चाचा के सामने आता है तो उसका चाचा उसे चाकू मारने की कोशिश करता है, पर सिंटो उसका चाकू रोक लेता है और एक डंडा मारकर उसे नीचे गिरा देता है। अब कई सारे चूहे चाचा को नोचने लगते हैं। उसे बचाने के लिए होजो मसाल जलाकर चूहों को हटाने लगता है तो सिंटो होजो के सामने आ जाता है। उसे देखकर होजो पूछता है, आखिर तुम जिंदा कैसे बच गए? सिंटो कहता है, गुफा में सुबह जब मुझे होश आया तो मेरी हालत बहुत खराब थी, पर जिस चूहे ने मेरे फंदे की रस्सी काटी थी उसने रात भर गुफा के बंद रास्ते पर गिरे एक पत्थर को कुतर कर उसमें छेद कर दिया था, जिससे मेरा दम नहीं घुटा, पर मेरी जान बचाने के लिए रात भर पत्थर कुतरने की वजह से बेचारा वो चूहा मर गया। इसके बाद जब मैं गुफा से बाहर निकला तो मेरी जान उस बूढ़े भिखारी ने बचाई जिसको मैंने भीख देने से इनकार कर दिया था। उसने मेरे जख्मों का इलाज किया और मेरी देखभाल की। उस भिखारी को कुंगफू की काफी जानकारी है, तो उसने मुझे कुंगफू के कई दांव पेच सिखाए और साथ में मुझे ये भी बताया कि चूहे तुम्हारे पिता के दोस्त थे, इसलिए वो हर बार तुम्हारी जान बचाते थे, इसलिए तुम्हें भी उनसे घुलना मिलना चाहिए। फिर वो तुम्हारे इशारे पर हर काम करेंगे। उनके कहने पर मैंने चूहों के साथ समय बिताना शुरू किया और उन्हें समझने लगा, जिससे कुछ ही दिनों में ये चूहे भी मेरी हर बात समझने और मानने लगे और अब ये चूहे मेरे इशारे पर कुछ भी कर सकते हैं। ये सुनते ही होजो फिर से सिंटो को मारने के लिए उस पर हमला करता है, पर कुंगफू सीख चुका सिंटो अब एक बेहतर लड़ाका बन चुका होता है, इसलिए वो भी होजो पर लगातार वार करता है। इस लड़ाई में दोनों एक दूसरे को बराबर टक्कर दे रहे होते हैं। होजो सिंटो के बर्छी का हर वार फुर्ती से रोक लेता है। आखिरकार सिंटो होजो के सीने पर एक बर्छी मार देता है, पर हैरानी की बात यह होती है कि वो बर्छी होजो के शरीर के अंदर जाती ही नहीं। होजो कहता है, मैंने ऐसे कुंगफू का अभ्यास किया है जिससे कोई भी हथियार मेरे शरीर को नहीं भेद सकता। फिर वो एक हाथ मारकर सिंटो को नीचे गिरा देता है और बर्छी की नोक से उस पर हमला कर देता है। पर तभी भिखारी गुरु वहां आकर होजो का हमला रोक लेते हैं और सिंटो से कहते हैं, इसने अभ्यास से अपना शरीर वज्र बना लिया है, इसलिए तुम्हें इसके शरीर का कमजोर हिस्सा खोजकर उस पर हमला करना होगा, तभी इसे मार पाओगे। तो अब सिंटो बर्छी की नोक लेकर होजो के शरीर के हर हिस्से पर हमला करता है, जबकि होजो कभी उसके हमलों से बचता है तो कभी उस पर वार करता है। इस लड़ाई के दौरान जब होजो के पैर पर सिंटो की बर्छी लगती है तो वो हिस्सा कट जाता है। ये देखकर गुरु सिंटो से कहता है कि यही है इसके शरीर का सबसे कमजोर हिस्सा। अब सिंटो उठ खड़ा होता है और होजो के पैर के हिस्से पर बर्छी मारकर उसे घायल कर देता है। तो होजो उससे जान की भीख मांगते हुए कहता है, मैं तुम्हारे सारे पैसे लौटा दूंगा, जिससे सिंटो उसे जिंदा छोड़ देता है। पर होजो चालाकी से वहां लगी मूर्ति से तलवार उठाकर सिंटो पर हमला कर देता है। ये देखकर भिखारी गुरु होजो को एक लात मारता है और होजो वहां लगी मूर्ति के तलवार में घुस जाता है और मर जाता है। तभी मूर्ति का पेट वाला हिस्सा टूट जाता है और होजो का उसमें छिपाया हुआ सारा धन नीचे गिरने लगता है। गुरु पूछता है कि तुम इतने सारे धन का क्या करोगे? तो सिंटो चूहों की फौज बुलाकर नगर के सभी गरीब लोगों और भिखारियों के अड्डे पर उन सिक्कों को भिजवा देता है, जिससे उस नगर के सभी लोगों की गरीबी दूर हो जाती है। फिर वो गुरु के साथ नीनी के कब्र पर जाता है और कहता है, काश तुम भी आज मेरे साथ होती। इस तरह ये Fantasy Adventure Movie यहीं खत्म हो जाती है। अगर आपको भी ये कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।